भारत और साउथ अफ्रीका के बीच होने वाली वनडे सीरीज का पहला मैच 12 मार्च को क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में खेला जाएगा, जिसके लिए भारत और दक्षिण अफ्रीका की टीमें कांगड़ा एयरपोर्ट पहुंच गई हैं। हालांकि अभी तक बीसीसीआई ने भारत सरकार की ओर से corona virus को लेकर जारी दिशा निर्देशों पर कोई फैसला नहीं लिया है। कांगड़ा जिला प्रशासन ने बीसीसीआई और हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन को दो टूक शब्दों में कह दिया है कि corona virus को लेकर भारत और राज्य सरकार की ओर से जारी एडवाइजरी के खिलाफ मैच कराया गया तो इसकी सारी जिम्मेदारी उनकी होगी। मैच कराना है तो corona virus की रोकथाम के इंतजाम करने होंगे। कांगड़ा के डीसी ने बीसीसीआई से मैच के आयोजन की स्थिति के बारे में भी पूछा है। जिला प्रशासन की ओर से भेजे गए पत्र के बावजूद बोर्ड ने अब तक कोई स्थिति स्पष्ट नहीं की है। कड़ी सुरक्षा के बीच दोनों टीमों के खिलाड़ियों को धर्मशाला ले जाया गया है। होली के दिन खिलाड़ियों का क्रिकेट प्रेमियों ने जोरदार स्वागत किया, लेकिन दोनों टीमों के खिलाड़ियों ने क्रिकेट प्रेमियों से दूरी बनाकर रखी। ना तो किसी खिलाड़ी ने ऑटोग्राफ दिया और ना ही सेल्फी ली। पुलिस का कड़ा पहरा था, वह किसी भी व्यक्ति को खिलाड़ियों के नजदीक नहीं जाने दिया गया। corona virus का खौफ खिलाड़ियों में भी साफ दिखा। युजवेंद्र चहल मास्क पहनकर एयरपोर्ट से बाहर निकले। किसी अन्य खिलाड़ी ने मास्क नहीं पहना हुआ था। इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका टीम के खिलाड़ी और टेम्बा वमुमा मास्क पहनकर बाहर निकले। भारतीय टीम के कप्तान कोहली और कोच रवि शास्त्री के साथ धर्मशाला नहीं पहुंचे हैं। उनका शाम की फ्लाइट से आना पहुंचने का कार्यक्रम है। हालांकि virat kohli के समर्थक भारी संख्या में एयरपोर्ट पर पहुंचे थे। युवा क्रिकेट प्रेमी खास पोस्टर लेकर एयरपोर्ट पर पहुंचे थे, लेकिन उनके बाहर न निकलने से थोड़े निराश भी थे। शाम तक क्रिकेट प्रेमी कोहली के इंतजार में बैठे रहे। जहां तक दोस्तों भारतीय playing 11 की बात की जाए तो उसके लिए आप हमारा डिस्क्रिप्शन में दिया गए हुए लिंक पे जाकर देख सकते हैं। और अगर आप नए हैं चैनल में तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।